मर्कुस रचित सुसमाचार पहला अध्याए परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह के सुसमाचार का आरंभ जैसे यशा याह भविश्य द्वक्ता की पुस्तक में लिखा है देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो युहन्ना आया जो जंगल में बब्तिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बब्तिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहूदिया देश के और यरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बब्तिस्मा लिया युहन्ना उट के रोम का वस्त्र पहने और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधु खाया करता था और ये प्रचार करता था मेरे बाद वो आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योग्य नहीं कि छुक कर उसके जूतों का बंध खोलू मैंने जो तुम्हें पानी से बब्तिस्मा दिया है पर वो तुम्हें पवित्र आत्मा से बब्तिस्मा देगा उन दिनों यीशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहन्ना से बप्तिस्मा लिया और जब वो पानी से निकल कर उपर आया तो तुरंट उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कभूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा और ये आकाश वानी हुई तु मेरा प्रेपुतर है, तुझसे मैं प्रसंद हूँ तब आत्मा ने तुरंट उसको जंगल की और भेजा और जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की और वो वन पशुओं के साथ रहा और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे युहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद येशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज्य निकट आ गया है मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो गलील की जील के किनारे जाते हुए उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंके वे मचुए थे और येशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको मनुश्यों के मचुए बनाऊंगा वे तुरंट जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए और कुछ आगे बढ़कर उसने जबदी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को नाव पर जालों को सुधारते देखा उसने तुरंट उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जबदी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे चले गए और वे कफरन हूम में आए और वो तुरंट सब्द के दिन सभा के घर में जाकर उपदेश करने लगा लोग उसके उपदेश से चकित हुए क्योंकि वो उन्हें शास्तियों की नाई नहीं परन्तु अधिकारी की नाई उपदेश देता था और उसी समय उनकी सभा के घर में एक मनुष्य था जिसमें अशुध आत्मा थी उसने चिला कर कहा एई एशु नास्री हमें तुस्से क्या का या तु अबे नाश करने आया है मैं तुझे चानता हूँ तु काउन है परमेश्वर का पावित्रचन येशु ने उसे डाट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा तब अशुध आत्मा उसको मरोड कर और बड़े शब्द से चिला कर उसमें से निकल गई इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए हापस में वाद विवात करने लगे ये क्या बात है ये तो कोई नया उप्देश है वो अधिकार के साथ अशुध आत्माओं को भी आग्या देता है और वे उसकी आग्या मानती है सो उसका नाम तुरंथ गलील के आसपास के सारे देश में हर जगह फैल गया और वो तुरंथ आराधनाले में से निकल कर याकूब और यूहन्ना के साथ शमौन और अंद्रियास के घर आया और शमौन की सास जवर से पीडित थी और उन्होंने तुरंथ उसके विशय में उससे कहा तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़ कर उसे उठाया और उसका जवर उतर गया और वो उनकी सेवा टहल करने लगी संध्या के समय जब सूर्य डूग गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें जिन में दुष्टात्माई थी उसके पास लाए और सारा नगर द्वार पर इकठा हुआ और उसने बहतों को जो नाना प्रकार की बीमारियों से दुखी थे चंगा किया और बहुत दुष्टात्माओं को निकाला और दुष्टात्माओं को बोलने न दिया क्योंकि वे उसे पहचानती थी और भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वो उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा तब शमौन और उसके साथ ही उसकी खोज में गए जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढून रहे हैं उसने उनसे कहा आओ हम कहीं और आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करूँ क्योंकि मैं इसी लिए निकला हूँ सो वो सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्ट आत्माओं को निकालता रहा और एक कोड़ी ने उसके पास आकर उससे बिनती की और उससे कहा वो यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उससे च्छू कर कहा मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जा और तुरंध उसका कोड जाता रहा और वो शुद्ध हो गया तब उसने उसे चिता कर तुरंध विदा किया और उससे कहा देख किसी से कुछ मत कहना परन्तू जाकर अपने आपको याजक को दिखा और अपने शुद्ध होने के विशय में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चड़ा कि उस पर गवा ही हो। परंतु वो बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने और यहां तक फैलाने लगा कि यीशु फिर खुलम खुला नगर में न जा सका। परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चहुँ और से लोग उसके पास आते रहे। कई दिन के बाद वो फिर कफरन हूम में आया और सुना गया कि वो घर में है। फिर इतने लोग इकठे हुए कि द्वार के पास भी जगहें नहीं मिली। वो उन्हें वचन सुना रहा था और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आये। जब वे भीड के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्हों ने उस छत को जिसके नीचे वो था खोल दिया। और जब उसे उधेर चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था नीचे लटका दिया। यीश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा। ये पुद्र तेरे बाब ख्षमा हुए। तब कई एक शास्त्री जो वहाँ बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे। ये मनुश्य क्यों ऐसा कहता है ये तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन बाब ख्षमा कर सकता है। येश्यू ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं और उनसे कहा तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो, सहज क्या है, क्या जोले के मारे सी ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर परन्तु जिससे तुम जानलो कि मनुश्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप ख्षमा करने का अभी अधिकार है। उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठा कर घर चला जा। जाते हुए उसने हलफई के पुत्र को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। जब वो उसके घर में भूजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी, यिशू और उसके चेलों के सा भूजन करने बैठे क्योंके वे बहुत थे और उसके पीछे हो लिये थे। शास्त्रियों और फरीसियों ने ये देख कर के वो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भूजन कर रहा है। उसके चेलों से कहा, वो तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खा परन्तु पापियों को बुलाने आया हूं। युहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे। सो उन्होंने आकर उससे कहा। युहन्ना के चेले और फरीसीयों के चेले क्यों उपवास रखते हैं। परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते। यीशू ने उनसे कहा जब तक दुल्हा बरातियों के साथ रहता है क्या वे उपवास कर सकते हैं? सो जब तक दुल्हा उनके साथ है तब तक वे उपवास नहीं कर सकते परन्तु वे दिन आएंगे जब दुल्हा उनसे अलग किया जाएगा उस समय वे उपवास करेंगे कोरे कपड़े का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता नहीं तो वो पैवंद उसमें से कुछ खीच लेगा अर्थात नया पुराने से और वो और भी फट चाएगा नए दाकरस को पुरानी मशकों में कोई नहीं रखता नहीं तो दाकरस मशकों को भाड़ देगा और दाकरस और मशकें दोनों नश्ट हो जाएंगी परन्तु दाक का नया रस नए मशकों में भरा जाता है और ऐसा हुआ कि वो सब्द के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे तब फरीसियों ने उससे कहा ये सब्द के दिन वो काम क्यों करते हैं जो उजित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने कभी नहीं पड़ा कि जब दाउद को आवशकता हुई और जब वो और उसके साथी भूके हुए तब उसने क्या किया था उसने क्यों कर अभियातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियां खाई जिनका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी और उसने उनसे कहा सब्द का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है न कि मनुष्य सब्द के दिन के लिए इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी स्वामी है वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे थे कि देखें वो सब्ध के दिन में उसे चंगा करता है अत्वा नहीं उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर क्रोध से चारों और देखा और उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंक हेरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और यीशु अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीर उसके पीछे हो ली और यहूदिया और यरुशलेम और इदूमिया से यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीर ये सुनकर के वो कैसे आश्चरे के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीर के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे कि वे मुझे दबा न सके उसने बोहतों को चंगा किया था और जितने लोग रोग से क्रसित थे उसे चूने के लिए उस पर गिर पढ़ते थे अशुद्ध आत्माई भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पढ़ती थी और चिला कर कहती थी तू परमेश्वर का पुत्र है और उसने उन्हें बोहत चिताया के वे उसे प्रगट ना करें फिर वो पहाड पर चढ़ गया और जिन्हें वो चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरिशों को नियुक्त किया के वे उसके साथ साथ रहें और वो उन्हें भेजे के प्रचार करें और दुष्टात्माओं के निकालने का अधिकार रखें और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहन्ना जिनका नाम उसने बू अनर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास, फिलिपुस, बर्तुलमई, मत्ती, धोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहूदा, सकरियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वो घर में आया और ऐसी भीड इकठी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके जब उसके कुटुमबियों ने ये सुना तो उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे ये कहते थे उसमें शैतान है और ये भी कि वो दुश्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुश्टात्माओं को निकलता है और वो उन्हें पास बुलाकर उनसे दृश्टानतों में कहने लगा शैतान क्योंकर शैतान को निकाल सकता है यदि किसी राज्य में फूट पड़े तो वो राज्य कैसे स्थिर रह सकता है यदि किसी घर में फूट पड़े तो वो घर क्यों कर स्थिर रह सकेगा और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वो कैसे बना रह सकता है उसका तो अंत ही हो जाता है कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता जब तक कि वो पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा मैं तुमसे सच कहता हूँ मनुष्यों की संतान के सब पाप निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद निंदा करे वो कभी भी क्षमा न किया जाएगा वरन वो अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुद्ध आत्मा है और उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा भीर उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंडते हैं उसने उन्हें उत्तर दिया मेरी माता और मेरे भाई कौन है और उन पर जो उसके आसपास बैठे थे द्रिश्ट करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहिन और माता है चौथा अध्याय वो फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई कि वो जील में एक नाव पर चढ़कर बैठ गया और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही वो उन्हें द्रिष्टान्तों में बहुत सी बातें सिखाने लगा उसने अपने उपदेश में उनसे कहा सुनो एक बोने वाला बीच बोने के लिए निकला बोते समय कुछ तो मारक के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया कुछ पथरीली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिटी न मिली गैहरी मिटी न मिलने के कारण जल्द उगाया और जब सूर्य निकला तो जल गया और जड न पकड़ने के कारण सूख गया और कुछ तो जाडियों में गिरा और जड़ियों ने बढ़कर उसे दबा लिया और वो फल न लाया परन्तु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा वो उगा और बढ़कर फल वन्त हुआ कोई तीस गुणा, कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा फल लाया और उसने कहा जिसके पास सुनने के लिए कान हो वो सुन ले जब वो अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेत उससे इन द्रिश्टान्तों के विशय में पूछा उसने उनसे कहा तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है परंतु बाहर वालों के लिए सब बातें द्रिश्टान्तों में होती है इसलिए कि वे देखते हुए देखें और उन्हें सुझाई न पड़े और सुनते हुए सुने भी और न समझें ऐसा ना हो कि वे फिरें और क्षमा किये जाएं फिर उसने उनसे कहा क्या तुम ये द्रिश्टान्त नहीं समझते तो फिर और सब द्रिश्टान्तों को कैसे समझोगे बोने वाला वचन बोता है जो मारक के किनारे के हैं जहां वचन बोया जाता है ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंत आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है वैसे ही जो पथरीली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंत आनंद से ग्रहन कर लेते हैं परंतु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश्था उपद्रव होता है वे तुरंत ठोकर खाते हैं और जो ज़ाडियों में बोय गए ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना और संसार की चिंता और धन का धोका और और वस्तुओं का लोब उनमें समा कर वचन को दबा देता है और वो निश्फल रह जाता है और जो अच्छी भूमी में बोय गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं कोई तीस गुणा कोई साट गुणा और कोई सौ गुणा और उसने उन से कहा क्या दिये को इसलिए लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए क्या इसलिए नहीं कि दीवट पर रखा जाएं क्यूंकि कोई वस्तू छिपी नहीं जो प्रकाश में न लाई जाएं और न कुछ गुपत है जो प्रकट न किया जाएं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले फिर उसने उन से कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा क्यूंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा परन्तु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज छीटे और रात को सोए और दिन को जागे और वो बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वो न जाने पृत्वी आप से आप फल लाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तैयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वो तुरंद हनसिया लगाता है क्योंकि कटनी आ पहुँची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज्य की उपमा किस से दें और किस द्रिष्टांत से उसका वरणन करें वो राई के दाने के समान है जब वो भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परन्तु जब बोया गया तो उग कर सब सागपाथ से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी चाया में बसेरा कर सकते हैं और वो उन्हें इस प्रकार के बहुत दिर्ष्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था और बिना दिर्ष्टांत कहे उनसे कुछ नहीं कहता था परन्तु एकांत में वो अपने निजचेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज हुई तो उसने उनसे कहा आओ हम पार चलें और वे भीड को छोड़ कर जैसा वो था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावें थी तब बड़ी आंधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वो अब बानी से भरी जाती थी और वो आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा ए गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नाशुए जाते हैं तब उसने उठकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत रह थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यूं डरते हो? क्या तुमें अब तक विश्वास नहीं? और वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले ये कौन है? क्या आंधी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं? पांचमा अध्याए और वे जील के पार गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जब वो नाव पर से उत्रा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें अशुध आत्मा थी कबरों से निकल कर उसे मिला वो कबरों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था वो बार बार बेडियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेडियों के तुकड़े तुकड़े कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था वो लगातार रात दिन कबरों और पहाडों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था वो ईशु को दूर ही से देख कर दोड़ा और उसे प्रणाम कर उचे शब्द से चिला कर बोला क्योंकि उसने उससे कहा था उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है? उसने उससे कहा और उसने उससे बहुत बिनती की हमें इस देश से बाहर ना भेज वहाँ पहाड पर सुअरों का एक बड़ा जुम्ड चर रहा था और उन्होंने उससे बिनती कर कहा हमें उन सुरों में बेज़ते कि हम उनके बीतर जाए सो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद्ध आत्मा निकल कर सुअरों के बीतर पैख गई और जुन्ड जो कोई दो हजार का था कडाडे पर से छपट कर छील में जा बड़ा और दूब मरा और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गामों में समाचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए और यीशू के पास आकर तो उसको जिसमें दुष्टात्माई थी अर्थात जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहने और सचेत बैठे देख कर दर गए और देखने वालों ने उसका जिसमें दुष्टात्माई थी और सुअरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया और वे उससे बिनती करके कहने लगे हमारे सिवानों से चला जा जब वो नाव पर चढ़ने लगा तो वो जिसमें पहले दुष्टात्माई थी उससे बिनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन तु उसने उसे आग्या ना दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये हैं वो जाकर दिक्का पुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किये और सब आश्चर्य करते थे जब यीशु फिर नाव पर गया तो एक बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई और वो जील के किनारे था और याईर नाम आराधनाले के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पावों पर गिरा और उसने ये कहकर बहुत बिनती की मेरी चोटी बेटी मरने पर है तु आकर उस पर हाथ रख कि वह चंगी होकर जिवित रहे तब वो उसके साथ चला और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली यहां तक कि लोग उस पर गिरे पड़ते थे और एक स्त्री जिसको बारह वर्ष से लहू बहने का रोक था और जिसने बहुत वैद्दियों से बड़ा दुख उठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाब न उठाया था परंतु और भी रोगी हो गई थी येशू की चर्चा सुनकर भीड में उसके पीछे से आई और उसके वस्त्र को चूलिया उसने कहा यदि मैं उसके वस्त्र को ही चूलूंगी तो जंगी हो जाऊंगी और तुरंत उसका लहू बहना बंध हो गया और उसने अपनी देह में जान लिया कि वो उस बीमारी से अच्छी हो गई येशू ने तुरंत अपने में जान लिया कि उसमें से सामर्थ निकली है और भीड में पीछे फिर कर पूछा मेरा वस्त्र किसने चूलूंगी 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 उसके चेलों ने उससे कहा तु देखता है कि भीड तुछ पर गिरी बरती है और तु कहता है किसने मज़े चूआ तब उसने उसे देखने के लिए जिसने ये काम किया था चारों और द्रिष्टी की तब वो स्त्री ये जान कर कि उसकी कैसी भलाई हुई है दरती और कांपती हुई आई और उसके पाउं पर गिरकर उससे सब हाल सच सच कह दिया उसने उससे कहा पुत्री तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रह वो ये कह ही रहा था के आराधनालय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा तेरी बेटी तो मर गई अब गुरू को क्यों दुख देता है जो बात वे कह रहे थे उसको ईश्व ने अन सुनी करके आराधनालय के सरदार से कहा मत दर केवल विश्वास रख और उसने पत्रस और याकूब और याकूब के भाई युहना को छोड़ और किसी को अपने साथ आने न दिया और आराधनालय के सरदार के घर में पहुँचकर उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा तुम क्यों हला मचाते और रोते हो लड़की मरी नहीं परंतु सो रही है वे उसकी हसी करने लगे परंतु उस सब को निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों को ले वो भीतर गया जहां लड़की पड़ी थी लड़की का हाथ पकड़ कर उससे कहा तलीता कुमी जिसका अर्थ है हे लड़की मैं तुझसे कहता हूँ उठ लड़की तुरंट उठकर चलने भिरने लगी क्योंकि वो बारा वर्ष की थी इस पर लोग बहुत चकित हो गए फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी कि ये बात कोई जानने न पाए और कहा उसे कुछ खाने को दिया जाए चठा अध्याए वहाँ से निकल कर वो अपने देश में आया और उसके चेले उसके पीछे हो लिये सब्ध के दिन वो आराधनालय में उपदेश करने लगा और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे इसको ये बाते कहां से आ गई और ये कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है और कैसे सामर्थ के कां उसके हाथों से प्रकट होते है इसलिए उन्हों ने उसके विशय में ठोकर खाई येशू ने उनसे कहा और वो वहां कोई सामर्थ का काम ना कर सका केवल थोड़े बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया और उसने उनके अवश्वास पर आश्चर्य किया और चारों ओर के गावों में उपदेश करता फिरा और वो बारहों को अपने पास बुला कर उन्हें दो दो करके भेजने लगा और उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया और उसने उन्हें आग्या दी मार्ग के लिए लाठी छोड़ और कुछ न लो न तो रोटी न जोली न पटुके में पैसे परन्तु जूतियां पहनो और दो दो कुरते न पहनो और उसने उन्हें कहा जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो तो जब तक वहां से विदा न हो तब तक उसी में ठहरे रहो जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुने वहां से चलते ही अपने पैरों की धूल जाड़ डालो कि उन पर गवाही हो। और उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराएं और बहुत दुष्टात्माओं को निकाला और बहुत बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया। और हेरो देश राजा ने उसकी चर्चा सुनी क्योंकि उसका नाम फैल गया था। उसने कहा युहन्ना बबतिस्मा देने वाला मरे हुओं में से जी उठा है। इसलिए उससे ये सामर्थ के काम प्रकट होते हैं। औरों ने कहा ये एलिया है। परन्तु दूसरों ने कहा भविश्य दुक्ता या भविश्य दुक्तों में से किसी एक के समान है। हेरो देश ने ये सुनकर कहा जिस यहन्ना का सर बैने कटवाया था, वही जी उठा है। क्योंकि हेरो देश ने अपने भाई फिलिपुस की पत्नी हेरो दियास के कारण जिससे उसने ब्याह किया था, लोगों को भेज कर युहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रह में डाल दिया था। युहन्ना ने हेरो देश से कहा था अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं इसलिए हेरो दियास उससे बैर रखती थी और ये चाहती थी कि उसे मरवा डाले परंतु ऐसा ना हो सका क्योंकि हेरो देश युहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था और उसे बचाय रखता था और उसकी सुनकर बहुत घबराता था पर आनंद से सुनता था और ठीक अवसर पर जब हेरो देश ने अपने जन दिन में अपने प्रधानों और सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की उसी हेरो दियास की बेटी भीतर आई और नाच कर हेरो देश को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसंद किया तब राजा ने लड़की से कहा तू जो चाहे उससे मांग मैं तुझे दूँगा उससे शपत खाई मैं अपने आधे राज्य तक जो कुछ तुम उससे मांगेगी तुझे दूँगा उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा मैं क्या मांगू वो बोली उत्तुरंत राजा के पास भीतर आई और उससे बिनती की मैं चाहती हूँ कि तु अभी उहना बप्तिस्मा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंगवा दे तब राजा बहुत उदास हुआ परन तु अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे टालना न चाहा और राजा ने तुरंट एक सिपाही को आग्या दे कर भेजा कि उसका सिर काट लाए उसने चेल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक थाल में रखकर लाया और लड़की को दिया और लड़की ने अपनी मा को दिया ये सुनकर उसके चेले आए और उसके शव को उठाकर पेरितों ने यीशू के पास इकठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था सब उसको बता दिया। उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो। क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का आवसर भी नहीं मिलता था। इसलिए वे नाव पर चढ़कर सुनसान जगह में अलग चले गए। और बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया। और सब नगरों से इकठे होकर वहाँ पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुँचे। उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया। क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो। और वो उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा। जब दिन बहुत धल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे। यह सुणसान जगा है और दिन बहुत धल गया है। उन्हें विदा कर कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल ले। उसने उन्हें उत्तर दिया। तुम ही उन् उन्होंने उससे कहा क्या हम सौ दिनार की रोटिया मोल ले और उन्हें खिलाएं उसने उन्हें कहा जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटिया है उन्होंने मालूम करके कहा पांच और दो मचली भी तब उसने उन्हें आग्या दी कि सब को हरी घास पर पांती पांती से बैठा दो फिस सौ सौ और पचास पचास करके पांती पांती बैठ गए और उसने उन पांच रोटियों को और दो मचलियों को ले स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोर तोर कर चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसें और वे दो मचलियां भी उन सब में बाट दी सब खा कर त्रिप्त हो गए उन्होंने टुकडों से बारह टोक्रियां भर कर उठाई और कुछ मचलियों से भी जिन्होंने रोटियां खाई वे पांच हजार पुरुष थे तब उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चढ़ाया कि वे उससे पहले उस पार बैत सैदा को चले जाएं जब तक कि वो लोगों को विदा करे वो उन्हें विदा करके पहाड पर प्रार्थना करने को गया जब सांज हुई तो नाव जील के बीच में थी और वो अकेला भूमी पर था जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरुध थी तो रात के चौथे पहर के निकट वो जील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था उन्होंने उसे जील पर चलते देख कर समझा के वो उठे और चला उठे क्योंकि सब उसे देख कर घबरा गए थे पर उसने तुरंट उनसे बातें की और कहा धाडस बांदो मैं हूँ डरो मत तब वो उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे क्योंकि वे उन रोटियों के विशय में न समझे थे परंतु उनके मन कठोर हो गए थे और वे पार उतर कर गन्ने सरत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाई जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसपास के सारे देश में दोड़े और बीमारों को खाटों पर डाल कर जहां जहां समाचार पाया कि वो है वहां वहां लिये फिरे और जहां कहीं वो गावूं, नगरूं या बस्तियों में जाता था तो लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उससे बिनती करते थे कि वो उन्हें अपने वस्तर का आजल ही चूलेने दे और जितने उसे चूते थे सब चंगे हो जाते थे सात्वा अध्याय तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इकठे हुए उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना हाथ धोए रोटी खाते देखा फरीसी और सब यहुदी पुर्नियों की रीति पर चलते और जब तक भली भाती हाथ नहीं धोते तब तक नहीं खाते थे वे बाजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते थे बहुत सी और बाते थी जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई थी जैसे कटोरूं और लोटूं और तांबे के बरतनों को धुना मांजना उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे जेले क्यों पुर्मियों की रीतों पर नहीं चलते और बिना हाथ धोई रूटी खाते हैं उसने उनसे कहा यशाया ने तुम कपटियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं मनुष्यों की आज्याओं को धर्मो पदेश करके सिखाते हैं तुम परमेश्वर की आज्या को टाल कर मनुष्यों की रीतियों को मानते हो और उसने उनसे कहा तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वो अवश्य मार डाला जाए परंतु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुच सकता था वो कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता या उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिने तुमने ठहराया है परमेशवर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तो कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समा कर अशुद्ध करे परन्तु जो वस्तु में मनुष्य के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद्ध करती हैं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वो भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रिश्टांत के विशय में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या तुम भी ऐसे न समझ हो क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुष्य के भीतर जाती है वो उसे अशुद्ध नहीं कर सकती क्योंकि वो उसके मन में नहीं परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है ये कहकर उसने सब भोजन वस्तुओं को शुद्ध ठहराया फिर उसने कहा जो मनुष्य के भीतर से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती है ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती है और मनुष्य को अशुद्ध करती है फिर वो वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था के कोई ना जाने परंत वो छिप ना सका और तुरंत एकस्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी उसकी चर्चा सुनकर आई और उसके पावों पर गिरी ये युनानी और सूरुफिनी जाती की थी और उसने उससे बिनती की उसने उससे कहा पहले लड़कों को त्रिप्त होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है। उसने उसको उत्तर दिया, सच है प्रभू, तो भी कुत्ते भी तो मेज के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं। उसने उससे कहा, इस बात के कारण चली जा, दुश्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है। बिनती की के अपना हाथ उस पर रखे। तब वो उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली। और थूक कर उसकी जीब को चुआ और स्वर्ग की ओर देखकर आह भरी। और उससे कहा इपफता हा। अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए। और उसकी जीब की गाट भी खुल गई। और वो साफ साफ बोलने लगा। तब उसने उन्हें चिताया के किसी बने कहना। परंत जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे। और वे बहुत ही आश्यर्य में होकर कहने लगे। उसने जो कुछ किया, सब अच्छा किया है। वे बहरों को सुनने की और गुंगों को बोलने की शक्ती देता है। आठवा अध्याय उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड इकठी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था, तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा। मुझे इस भीड पर तरह साता है क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं। यदि मैं उन्हें भूका घर भेज दूं तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगी क्योंकि इन में से कोई कोई दूर से आये हैं। उसके चेलों ने उसको उत्तर दिया। यहाँ जंगल में इतनी रोटी कोई कहां से लाए कि ये त्रिप्त हों। उसने उनसे पूछा तुमारे पास कितनी रोटियां हैं। उन्होंने कहा साथ। तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी। और वे साथ रोटियां लीं और धन्यवाद करके तोड़ीं और अपने चेलों को देता गया कि उनके आगे रखें। और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया। उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी। और उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी। तो वे खा कर तिर्प्त हो गए और शेश टुकडों के साथ टोकरे भर कर उठाए। पर चढ़ कर दलमनूता देश को चला गया। फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवाद करने लगे। और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगीय चिन्ह मांगा। उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा। इस समय के लोग क्यों चिन्ह ढूंडते हैं। मैं तुमसे सच कहता हूं कि इस समय के लोगों को कोई चिन्ह नहीं दिया जाएगा। और वो उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चढ़ गया और पार चला गया। और वे रोटी लेना भूल गये थे। और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी। और उसने उन्हें चिताया के देखो फरीसियों के खमीर और हेरोदेश के खमीर से चौकस रहो। वे आपस में विचार कर कहने लगे। हमारे पास तो रोटी नहीं है। ये जानकर ईशुने उनसे कहा। तुम क्यूं आपस में ये विचार कर रहे हो। कि हमारे पास रोटी नहीं, क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते, क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है, क्या आखे रखते हुए भी नहीं देखते, और कान रखते हुए भी नहीं सुनते, और तुम्हें स्मरण नहीं, कि जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच र साथ रोटी तोड़ी थी तो तुमने टुकडों के कितने टोकरे भर कर उठाए थे उन्हों ने उससे कहा उसने उनसे कहा क्या तुम अब तक नहीं समझते और वे बैट सैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे बिनती की कि उसको चुए वो उस अंधे का हाथ पकड़ कर उसे गाव के बाहर ले गया और उसकी आँखों में थूक कर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा क्या तु कुछ देखता है उसने आँख उठा कर कहा मैं मनुश्यों को देखता हूँ क्योंकि वो मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं जैसे पेड तब उसने फिर दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे और उसने ध्यान से देखा और चंगा हो गया और सब कुछ साफ साफ देखने लगा और उसने ये कहकर उसे घर भेजा के इस गाउं के भीतर पाउं भी न रखना यीशु और उसके चेले कैसरिया फिलिपी के गामों में चले गए और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा लोग मुझे क्या कहते हैं? उन्होंने उत्तर दिया युहन्ना बब्तिस्मा देने वाला पर कोई एलिया और कोई भविश्य दक्ताओं में से एक भी कहते हैं उसने उनसे पूछा परन्तु तुम मुझे क्या कहते हो? पत्रस ने उसको उत्तर दिया तू मसी है तब उसने उन्हें चिता कर कहा मेरे विशय में ये किसी से न कहना और वो उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के लिए अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और पुर्निय और महायाजक और शास्त्री उसे तुछ समझ कर मार डाले और वो तीन दिन के बाद जी उठे उसने ये बात उनसे साफ साफ कहती इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की ओर देखकर पत्रस को जड़क कर कहा हे शेतान मेरे सामने से दूर हो क्योंकि तू परमेश्वर की बातों पर नहीं परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता है उसने भीड को अपने चेलों समेत पास बुला कर उनसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वो अपने आपे से इंकार करे और अपना कुरूस उठा कर मेरे पीछे हो ले क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा पर जो कोई मेरे और सू समाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा और मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाती के बीच मुझसे और मेरी बातों से लज जाएगा मनुष्य का पुत्र भी जब वो पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा तब उससे लज जाएगा और उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राज्य को सामर्थ सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी नचकेंगे चै दिन के बाद यीशू ने पत्रस याकूब और युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उंचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्त्र ऐसा चमकने लगा और यहां तक अति उज्वल हुआ कि प्रत्वी पर कोई भी धोबी वैसा उज्वल नहीं कर सकता और उन्हें मूसा के साथ एलिया दिखाई दिया और वे यीशू के साथ बातें करते थे इस पर पत्रस ने यीशू से कहा क्योंकि वो नहीं जानता था के क्या कहे क्योंकि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें चा लिया और उस बादल में से ये शब्द निकला ये मेरा प्रियपत्र है उसकी सुनो तब उन्होंने एका एक चारों ओर द्रिश्टी की और यीशू को छोड़ अपने साथ और किसी को न पाया पहार से उतरते हुए उसने उन्हें आग ग्या दी जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुओ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वो किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे मरे हुओ में से जी उठने का क्या आर्थ है और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना वश्य है उसने उत्तर दिया एलिया सचमुछ पहले आकर सब कुछ सुधारेगा परन्तु मनुष्य के पुत्र के विशे में ये क्यूं लिखा है कि वो बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा परन्तु मैं तुम से कहता हूँ एलिया तो आ चुका और जैसा उसके विशे में लिखा है उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया और जब वो चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे है उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे और उसकी और दोड़ कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हूँ भीड में से एक ने उत्तर दिया ये गुरू, मैं अपने पुत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है तेरे पास लाया था जहां कहीं वो उसे पकड़ती है वो ही पटक देती वो मुँ में फेन भरला था और दात पीस था और सूखता जाता है मैंने तेरे चिलों से कहा कि वो उसे निकाल दे परन्त वो निकाल न सके ये सुनकर उसने उत्तर में उनसे कहा हे अविश्वासी लोगों मैं कब तक तुमारे साथ रहूंगा और कब तक तुमारी सहूंगा उसे मेरे पास लाओ तब वे उसे उसके पास ले आए और जब उसने उसे देखा, तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोड़ा और वो भूमी पर गिरा और मुह से फेन बहाते हुए लोटने लगा उसने उसके पिता से पूछा इसकी ये दशा कबसे है? उसने कहा बचपन से, उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया परन्तु यदि तू कुछ कर सके, तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर ये शू ने उससे कहा यदि तू कर सकता है, ये क्या बात है? विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है जब ये शू ने देखा के लोग दोड़ कर भीड लगा रहे हैं, तो उसने अशुद्ध आत्मा को ये कहकर डाटा हे गूंगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे अग्या देता हूँ, उसमें से निकला और उसमें फिर कभी प्रवेश्च न कर तब वो चिला कर और उसे बहुत मरोर कर निकलाई और बालक मरा हुआ सा हो गया, यहां तक के बहुत लोग कहने लगे के वो मर गया परंत ये शू ने उसका हाथ पकर कर उसे उठाया और वो खड़ा हो गया जब वो घर में आया, तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा हम उसे क्यों न निकाल सके उसने उनसे कहा ये जाती, बिना प्रार्थ ना, किसी और उपाय से नहीं निकल सकती फिर वे वहां से चले और गलील में होकर जा रहे थे और वो नहीं चाहता था कि कोई जाने क्योंकि वो अपने चेलों को उपदेश देता और उनसे कहता था कि मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उसे मार डालेंगे और वो मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा पर ये बात उनकी समझ में नहीं आई और वे उसे पूछने से डरते थे फिर वे कफरन हूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे? वे चुप रहे क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में ये वाद विवाद किया था कि उनमें बड़ा कौन है तब उसने बैठ कर बारहों को बुलाया और उनसे कहा यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता है वो मुझे नहीं वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है तब युहन्ना ने उससे कहा हे गुरू, हमने एक मनिश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारे पीछे नहीं हो लेता था येश्यू ने कहा उसको मत मना करो क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके क्योंकि जो हमारे विरोद में नहीं वो हमारी ओर है जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो तो मैं तुम से सच कहता हूँ कि वो अपना प्रतीफल किसी रीती से नखोएगा पर जो कोई छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला ये है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो समुद्र में डाल दिया जाए यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं और यदि तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा नमक अच्छा है पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसे किस से स्वादित करोगे अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो दस्वाध्याय फिर वो वहां से उठकर यहूदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया और भीड उसके पास फिर इकठी हो गई और वो अपनी रीति के अनुसार उनहें फिर उपदेश देने लगा तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परीक्षा करने को उससे पूछा क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे उसने उनको उत्तर दिया मूसा ने तुम्हें क्या आग्या दी है उन्होंने कहा मुसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आज्या दी है येशु ने उनसे कहा तुम्हारे मन की कठोरता की कारण उसने तुम्हारे लिए ये आज्या लिखी पर स्रिष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे इसलिए अब दो नहीं पर एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे और घर में चेलो ने इसके विशय में उससे फिर पूछा उसने उनसे कहा जो कोई अपनी पत्नी को त्याक कर दूसरी से ब्याह करे तो वो उस पहली के विरोध में व्यविचार करता है और यदि पत्नी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे तो वो व्यविचार करत फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हाथ रखे पर चेलों ने उनको डाटा ये शू ने ये देख कृध्ध होकर उनसे कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य ऐसों ही का है मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करे वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा और उसने उन्हें गोध में लिया और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशिश दी और जब वो निकल कर मार्ग में जाता था तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा हे उत्तम गुरू अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ यीशु ने उससे कहा तू मुझे उत्तम क्यूं कहता है कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर तू आज्याओं को तो जानता है हत्या न करना व्यविचार न करना चोरी न करना जूटी गवाही न देना चल न करना अपने पिता और अपनी माता का आदर करना उसने उससे कहा हे गुरू इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूँ यीशु ने उस पर द्रिष्ट की और उसके ह्यदय में प्रेम उमणाया तब उससे कहा तुझ में एक बात की घटी है जा जो कुछ दे रहा है उसे बेच कर कंगालों को दे और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले इस बात से उसके चहरे पर उदासी झा गई और वो शोक करता हुआ चला गया क्योंकि वो बहुत धनी था यीशु ने चारों ओर देखकर अपने चेलों से कहा धनवानों के लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठि चेले उसकी बातों से अचम्भित हुए इस पर यीशु ने फिर उनसे कहा ये बाल को जो धन पर भरोसा रखते हैं उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है परमेश्वर के राज्य में धनवान के प्रवेश करने से उंट का सुईल के नाके में निकल जाना सहज है। फिर बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे। तो फिर किसका उधार हो सकता है। येशु ने उनकी ओर देखकर कहा। पतरस उससे कहने लगा। देख हम तो सब को छोड़कर तेरे पीछो हो लिये है। येशु ने कहा। मैं तुमसे सच कहता हूँ ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सूसमचार के लिए घर या भाईयों या बहिनों या माता या पिता या लड़के वालों या खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सो गुणा न पाए घरों और भाईयों और बहिनों और माताओं और लड़के वालों और खेतों को पर उपद्रव के साथ और पर लोक में अनन्त जीवन पर भहुतेरे जो पहिले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहिले होंगे और वे यरुशलेम को जाते हुए मार्ग में थे और यिशू उनके आगे आगे जा रहा था और वे अचंभा करने लगे और जो उसके पीछे पीछे चलते थे डरने लगे तब वो फिर उन बारहों को लेकर उनसे वे बातें कहने लगा जो उस पर आने वाली थी उसने कहा और तीन दिन के बाद वो जी उठेगा तब जबती के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा ए गुरू हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हों ने उससे कहा हमें ये दे कि तेरी महिमा में हमें से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे युशू ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ क्या ले सकते हो? उन्हों ने उससे कहा हमसे हो सकता है? ईशु ने उनसे कहा जो कटोरा मैं पीने पर हूँ तुम पियोगे और जो बपतिस्मा मैं पर लेने पर हूँ उसे लोगे पर जिनके लिए तैयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं ये सुनकर दसों याकूब और युहन्ना पर रिसी आने लगे ये शु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नहीं है वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा सेवक बने और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे वो सब का दास बने क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे और वे यरीहों में आये और जब वो और उसके चेले और एक बड़ी भीड यरिहों से निकलती थी, तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठा था, वो ये सुनकर के यीशु नासरी है, पुकार पुकार कर कहने लगा, बहतों ने उसे डाटा के चुप रहे, पर वो और भी पुकारने लगा, तब यीशु ने ठहर कर कहा, उसे बुलाओ, और लोगों ने उस अंधे को बुला कर उससे कहा, जाडस बांद, उठ, वे तुझे बुलाता है, वो अपना कपड़ा फेंग कर शीग्र उठा और यीशु के पास आया, इस पर यीशु ने उससे कहा, तु क्या चाहता है, कि मैं तेरे लिए करूं, अंधे ने उससे कहा, यीशु ने उससे कहा, चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे जंगा कर दिया है, वो तुरंट देखने लगा, और मार्ग में उसके पीछे हो लिया, जब वे यरुशलेम के निकट, जैतून पहार पर बैत फगे और बैत नियाह के निकट आए, तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा, अपने सामने के गाओं में जाओ, और उसमें पहुँचते ही एक गधी का बच्चा, जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा, बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा, उसे खोल लाओ, यदि तुमसे कोई पूछे, ये क्यूं करते हो, तो कहना प्रभु को इसका प्रयोजन है, और वो श जिक्र उसे यहां भेज देगा, उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर, द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया, वे उसे खोलने लगे, जो लोग वहां खड़े थे, उनमें से कुछ कहने लगे, ये क्या करते हो, गधाही के बच्चे को क्यों खोलते हो, उन्होंने जैसा यीशू ने कहा था, वैसा ही उनसे कह दिया, तब उन्होंने उन्हें जाने दिया, और उन्होंने बच्चे को यीशू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले, और वो उस पर बैठ गया, और बहुतों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए, और और उन्होंन कहते जाते थे और वो यरुशलेम पहुँचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तूं को देखकर बारहूं के साथ बैतनी आह गया क्योंकि सांज हो गई थी दूसरे दिन जब वे बैतनी यह से निकले तो उसको भूख लगी और वो दूर से अंजीर का एक हरा पेर देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंकि फल का समय न था इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए उसके चेले ये सुन रहे थे फिर वे यरुशलेम में आए और वो मंदिर में गया और वहां जो लेन देन कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा सराफों के पीड़े और कभूतर के बेचने वालों की चौकियां उलटती और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने ना दिया और उसने उपदेश करके उनसे कहा क्या ये नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकूओं की खोह बना दी है ये सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का आवसर ढूंडने लगे परन्तु उससे डरते थे क्योंके सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वो नगर से बाहर जाया करता था भोर को जब वे उधर से जा रहे थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को वो बात स्मरन आई और उसने उससे कहा हे रब्बी देख ये अंजीर का पेड जिसे तूने श्राब दिया था सूख गया है ये शू ने उसको उत्तर दिया परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई इस पहाड से कहे तू उखड जा और समुद्र में जापड और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता है वो हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया वो तुम्हारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो और यदि तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो कि तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हारे अपराद क्षमा करे और यदी तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद क्षमा न करेगा वे फिर यरुशलेम में आए और जब वो मंदिर में टहल रहा था तो महायाजक, शास्त्री और पुर्निये उसके पास आकर पूछने लगे ये शु ने उनसे कहा मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ युहन्ना का पप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था, मुझे उत्तर दो तब वे आपस में विवाद करने लगे के यदी हम कहें सुर की ओर से, तो वो हमसे कहेगा, फिर तुमने उसकी प्रतिती क्यों ना की और यदी कहें मनुश्य की ओर से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सब यहुन्ना को भाविशिदुगता जानते हैं सो उन्होंने यीशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते, यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता, कि ये काम किस अधिकार से करता हो, बारमा अध्याय फिर वो द्रिश्टांत में उनसे बातें करने लगा, किसी मनुश्य ने दाख की बारी लगाई, और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा, और रस का कुंड खोदा, और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर वो पर देश चला गया, फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा, कि उनसे दाख की बारी के फलों का भाग ले, पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा, और छूचे हाथ लोटा दिया, उसने एक और दास को उनके पास भेजा, और उन्होंने उसका सिर फोड डाला, और उसका अपमान किया फिर उसने एक और को भेजा और उन्होंने उसे मार डाला तब उसने और बहुतों को भेजा उन्में से उन्होंने कितनों को पीटा और कितनों को मार डाला अब एक ही रह गया था अंत में उसने उसे भी उनके पास ये सोचकर भेजा कि वे उसके पुत्र का आदर करेंगी पर उन किसानों ने आपस में कहा यही तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले तब मिरास हमारी हो जाएगी और उन्होंने उसे पकड़ कर मार डाला और दाक की बारी के बाहर फेंग दिया अब दाक की बारी का स्वामी क्या करेगा? वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को दे देगा क्या तुमने पवित्र शास्त्र में ये वचन नहीं पड़ा? कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया, ये प्रभू की ओर से हुआ और हमारी दृष्टी में अदभुत है तब उन्होंने उसे पकरना चाहा क्योंके समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में ये दृष्टांत कहा पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए तब उन्होंने उसे बातों में फसाने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरू, हम जानते हैं कि तु सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता क्योंकि तु मनुश्यों का मुँ देख कर बात नहीं करता परंतु परमेश्वर का मार सच्चाई से बताता है तो क्या कैसर को कर देना उचित है की नहीं हम दें या न दें उसने उनका कपट जान कर उनसे कहा मुझे क्यूं परकते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखूं वे ले आए और उसने उनसे कहा ये मुर्ती और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का यीशू ने उनसे कहा जो कैसर का है वो कैसर को दू और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दू तब वे उस पर बहुत अचमभा करने लगे फिर सदूकियों ने भी जो कहते हैं के मरे हुओ का जी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा हे गुरू मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पतनी रह जाए तो उसका भाई उसकी पतनी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वंशुत्पन करे साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे भाई ने उस इस्तरी को ब्याह लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी, और सातों से संतान ना हुई, सब के पीछे वो इस्तरी भी मर गई, सो जी उठने पर वो उनमें से किसकी पतनी होगी, क्योंकि वो सातों की पतनी हो चुकी थी। येशु ने उनसे कहा, क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो, कि तुम न तो पवित्र शास्तर ही को जानते हो, और न परमेश्वर की सामर्थ को, क्योंकि जब वे मरे हुऊं में से जी उठेंगे, तो उनमें ब्याह शादी न होगी, पर स्वर्ग में दूतों की नाई होंगे, मरे हुऊं के जी उठने के विशय में, क्या तुमने मूसा की पुस्तक में, जाडी की कथा में नहीं पड़ा, कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं इबराहिम का परमेश्वर, और इसहाक का परमेश्वर, और याकूब का परमेश्वर हूँ, परमेश्वर मरे ह और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना और ये जानकर के उसने उन्हें अच्छी रीती से उत्तर दिया उससे पूछा सबसे मुख्य आग्या काउंसी है ये शू ने उसे उत्तर दिया सब आग्याओं में से ये मुख्य है हे इसराइल सुन प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है और तू प्रभू अपने परमेश्वर से अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धी से और अपनी समान प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आज्या नहीं शास्त्री ने उससे कहा हे गुरू बहुत ठीक तुने सच कहा के वो एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं और उसे सारे मन और सारी बुद्धी और सारी प्राण और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना और पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना सारे होमों और बलिदानों से बढ़ कर है जब यिशु ने देखा के उसने समझ से उत्तर दिया तो उसने कहा तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस ना हुआ फिर यिशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए ये कहा शास्तरी क्यों कहते हैं कि मसीय दाउद का पुत्र है दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहिने बैट जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों की पीडी न कर दूँ दाउद तो आप ही उसे प्रभू कहता है फिर वो उसका पुत्र कहां से ठहरा और भीड के लोग उसकी आनंद से सुनते थे उसने अपने उप्देश में उनसे कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जो लंबे वस्त्र पहिने हुए फिरना और बाजारों में नमस्कार और आराधनालयों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं वे विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं ये अधिक दंड पाएंगे और वो मंदिर के भंडार के सामने बैठ कर देख रहा था कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं और बहुत धनवानों ने बहुत कुछ डाला, इतने में एक कंगाल विध्वा ने आकर दो दमडियां जो एक पैसे के बराबर होती हैं डाली, तब उसने अपने चेलों को पास पुला कर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, मंदिर के भंडार में डालने वालों में से, इस कंगाल विध्वा ने सबसे बढ़कर डाला है, क्योंकि सब ने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीवी का डाल 13. जब वो मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, ये गुरू, देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है, येशु ने उससे कहा, 14. जब वो जैतून के पहाड़ पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, हमें बता कि ये बातें कब होंगे, और जब ये सब बातें पूरी होने पर होंगे, उस समय का क्या चिन होगा, येशु उनसे कहने लगा, चौकस रहो कि कोई तुमें न भर्माए, बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे, परन्तु उस समय अंतन होगा, क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और हर कहीं भुईडोल होंगे, ये तो पीडाओं का आरंब ही होगा, परन्तु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे, और तुम पंचायतों में पीटे जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे, कि उनके लिए गवाही हो, पर अवश्य है कि पहले स समाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए, जब वे तुम्हें ले जाकर सौपें, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए, वही कहना, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं, परन्तु पवित्र आत्मा है, और भाई क और पिता को पुत्र खात के लिए सौपेंगे, और लड़के वाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज रखेगा, उसी का उद्धार होगा, सो जब तुम उस उजारने वाली घ्रणित वस्तु को, जहां उचित नहीं, वहां खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदियों में हो, वे पहाडों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हो, वो अपने घर से कुछ लेने को, नीचे न उतरे, और न भीतर और जो खेत में हो, वो अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लोटे, उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, और प्रार्थना किया करो, कि यह जाडे में न हो, क्योंकि वे दिन ऐसे कलेश के होंगे, कि सृष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स स्रिजी है, अब तक ना तो हुए, और ना फिर कभी होंगे, और यदि प्रभु उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुओं के कारण, जिनको उसने चुना है, उसने उन दिनों को घटाया है, उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्चिद वक्ता उठ खड़े होंगे, और चिन और अदभुत काम दिखाएंगी, कि यदि हो सके, तो चुने हुओं को भी भर्मा दे, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने तुम्हे सब ब सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारा गण गिरने लगेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी, तब लोग मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे, उस समय वो अपने द चोर से, आकाश की उस चोर तक चारों दिशा से अपने जुने हुए लोगों को इकटे करेगा, अंजीर के पेड से ये द्रिश्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है, इसी रीती से, जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरन द्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये लोग जाते न रहेंगे, आकाश और पृत्वी टल जाएंगे, परन तु मेरी बातें कभी न टलेंग उस दिन या उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत्र और न पुत्र परंदु केवल पिता, देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वो समय कब आएगा, ये उस मनुष्य की सी दशा है, जो परदेश जाते समय अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जटा दे, और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को, या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय, या भोर को, ऐसा नहो, कि वो अचानक आकर तुमें सोते पाए, जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से कहता हूँ, जागते रहो. दो दिन के बाद, फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था, महा याजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे, कि उसे किस प्रकार चल से पकड़ कर मार डालें, परंतु कहते थे के, पर्व के दिन नहीं, कहीं ऐसा ना हो के लोगों में भलवा मचे, जब वो बैत नियाह में शमौन कोड़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री संग मरमर के पात्र में जटा मासी का बहुमूल शुद्ध इत्र लेकर आई, और पात्र त क्योंकि ये इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मुले में बेच कर कंगालों को बाटा जा सकता था, और वे उसको जड़कने लगे, येशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यूं सताते हो, उसने तो मेरे साथ भलाई की है, कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, तुम कुछ वो कर सकी, उसने किया है, उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में, पहले से मेरी देह पर इत्र मला है, मैं तुम से सच कहता हूँ, सारे जगत में, जहां कहीं सूसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम की चर्चा भी, उसके स्मरण में की जाएगी। तब यहूदा इस करियोती जो बारह में से एक था महायाजगों के पास कया कि उसे उनके हाथ पकडवा दे। वे ये सुनकर आनंदित हुए और उसको रुपए देना स्वीकार किया। और वो ये अवसर ढूंदने लगा कि उसे किसी प्रकार पकडवा दे। अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन जिसमें वे फसह का बलिदान करते थे उसके चेलों ने उससे पूछा। तु कहा चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने के तयारी करें। उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा। नगर में जाओ और एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा। उसके पीछे हो लेना वो जिस घर में जाए उस घर के स्वामी से कहना। गुरू कहता है मेरी पाहुन शाला जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाऊं। कहा है। वो तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा। वहां हमारे लिए तयारी करो। सो चेले निकल कर नगर में आये और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया। और फसह तयार किया। जब सांज हुई तो वो बारहों के साथ आया। और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे तो यीशु ने कहा। मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकड़वाएगा। उन पर उदासी छा गई और वे एक-एक करके उससे कहने लगे। क्या? वो मैं हूँ? उसने उन से कहा। वो बारहों में एक है, जो मेरे साथ ठाली में हाथ डालता है, मनुश्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है। परन्तु उस मनुष्य पर हाए, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है। यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता, तो उसके लिए भला होता। और जब वे खा ही रहे थे, तो उसने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और उन्हें दी और कहा, लो ये मेरी देर है। फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवात किया और उन्हें दिया, और उन सबने उसमें से पिया। और उसने उनसे कहा, ये वाचा का मेरा वो लोहू है, जो बहुतों के लिए बहाया जाता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, गाक का रस। उस दिन तक फिर कभी न पियूँगा, जब तक परमेश्वर के राज्य में नया न पियूँँ। फिर वे भजन गाकर बाहर जैतून के पहाड पर गए, तब ये शुने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा, और भेड तितर बितर हो जाएंगी, परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को ये शुने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, आज ही इसी रात मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा। पर उसने और भी जोर दे कर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े, तो भी तेरा इंकार कभी न करूँगा। इसी प्रकार और सबने भी कहा। फिर वे गत समने नाम एक जगह में आए, और उसने अपने चेलों से कहा, यहाँ बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करूँ। और वो पत्रस और याकूब और युहन्ना को अपने साथ ले गया, और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा। और उनसे कहा, मेरा मन बहुत उदास है, यहाँ तक की मैं मरने पर हूँ, तुम यहाँ ठहरो और जागते रहो। और वो थोड़ा आगे बढ़ा, और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा, यदी हो सके तो यह घड़ी मुझ पर सिटल जाए। और गहा, हे अब्बा, हे पिता, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मुझ से हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, पर जो तू चाहता है, वही हो। फिर वो आया और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा, ए शमोन, तु सो रहा है, क्या तु एक घड़ी भी न जाग सका, जागते और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तो तयार है, पर शरीर दुर्बल है। और वो फिर चला गया, और वही बात कहकर प्रार्थना की, और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आखें नींद से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें। तब तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और विश्राम करो, बस घड़ी आ पहुँची, देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो, चले, देखो मेरा पकड़ने वाला निकठा पहुँचा। वो ये कही रहा था के यहूदा जो बारहों में से था, अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्णियों की ओर से एक बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए तुरंट आ पहुँचा। उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था के जिसको मैं चूमूँ वही है, उसे पकड़कर यतन से ले जाना। और वो आया और तुरंट उसके पास जाकर कहा, है रब्बी और उसको बहुत जूमा, तब उन्होंने हाथ बढ़ा कर उसे पकड़ लिया, उन्में से जो बास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर महायाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया। येशू ने उनसे कहा, क्या तुम दाकु जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारे और लाठिया लेकर निकले हो, मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे नपकड़ा, परन्तु ये इसलिए हुआ है, कि पवि गए और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर ओढ़े हुए उसके पीछे हो लिया, लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर नंगा भाग गया, तब वे येशू को महायाजक के पास ले गए, और सब महायाजक और पुर्निये और शास्त्री उसके यहां इ कठे हुए, पत्रस भी दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा, महायाजक और सारी महासभा येशू के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर ना मिली, क्योंके बहुत तेरे उसके विरोध में जूठी गवाही दे रहे थे, पर उनकी गवाही एक सीन ना थी, तब कितनों ने उठकर उस पर ये जूठी गवाही दी? हमने इसे ये कहते सुना है, कि मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढ़ा दूँगा, और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा, जो हाथ से ना बना हो। इस पर भी उनकी गवाही एक सीन निकली, तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर ये शू से पूछा, महायाजक ने उससे फिर पूछा, तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं? परंतु वो मौन साधे रहा और कुछ उत्तर ना दिया, महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तू उस परमधन्य का पुत्र मसी है? ये शू ने कहा, हाँ, मैं हूँ, और तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्तिमान की दहिनी और बैठी और आकाश के बादलों के साथ दाते देखोगे, तब महायाजक ने अपने वस्त्र भार कर कहा, अब हमें गवाहाओं का और क्या प्रियोजन, तुमने ये निंदा सुनी, तुम्हारी क्या राय है? उन सब ने कहा, वो वक्र के योगे है, वो वक्र के योगे है, तब तो कोई उस पर थूकने, और कोई उस थपड़ माने, जब पत्रस नीचे आंगन में था, तो महायाजक की लॉंडियों में से एक वहाँ आई, और पत्रस को आग दापते देख कर, उस पर टक्टकी लगा कर देखा, और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी ईशु के साथ था, वो मुकर गया, और कहा, मैं नहीं ज और नहीं समझता के तू क्या कह रही है, फिर वो बाहर डेवरी पर गया, और मुर्ग ने बांग दी, वो लॉंडी उसे देख कर, उनसे जो पास खड़े थे, फिर कहने लगी, ये उनमें से एक है, परंतु वो फिर मुकर गया, और थोड़ी देर बाद, उन्होंने जो पास खड़े थे, फिर पत्रस से कहा, निश्चे तू उनमें से एक है, क्योंकि तू गलीली भी है, तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा, कि उस मनुष्य को जिसकी तुम चर्चा करती हो, मैं नहीं जानता, तब तुरंत दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी, पत्रस को व वो इस बात को सोच कर रोने लगा, पंध्रवा अध्याए, और भोर होते ही तुरंत महायाजकों, पुर्नियों और शास्त्रियों ने वरंग सारी महासभाने सलाह करके येशु को बंधवाया, और उसे ले जाकर पीलातुस के हाथ सौप दिया, पीलातुस ने उससे पूछा क्या तु यहुद्यों कर राजा है? उसने उसको उत्तर दिया, तु आप ही कह रहा हैं। और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे, पीलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तु उत्तर नहीं देता? देखे दुछ पर कितनी बातों का दोश लगाते हैं। यीशु ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया, यहां तक कि पीला तुसको बड़ा आश्चर्य हुआ, वो उस पर्व में किसी एक बंधुए को जिसे वे चाहते थे उनके लिए छोड़ दिया करता था, वरब्बा नाम का एक मनुष्य उन वलवाईयों के साथ बंधुआ था, जि पीला तुस ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम चाते हो कि मैं तुमहारे लिए यहुद्यों के राजा को छोड़ दूँ, क्योंकि वो जानता था कि महायाजकों ने उसे डाह से पकड़वाया था, परन्तु महायाजकों ने लोगों को उभारा कि वो बरअबभा ही को उनके लिए छोड़ दे, ये सुन पीला तुस ने उनसे फिर पूछा, तो तुम जिसे यहुद्यों का राजा कहते हो, उसको मैं क्या करो? वे फिर चिलाए, उसे एक क्रूस पर चड़ा दे, पीला तुस ने उनसे कहा, क्यों? इसने क्या बुराई की है? परन्तु वे और भी चिल उसे एक क्रूस पर चड़ा दे, तब पीला तुस ने भीड को प्रसंद करने की इच्छा से बरअब्बा को उनके लिए छोड़ दिया, और ईशु को कोड़े लगवा कर सौप दिया, के क्रूस पर चड़ाया जाए, और सिपाही उसे किले के भीतर के आंगन में ले गए, ज आतों का मुकुड भूंत कर उसके सिर पर रखा, और ये कह कर उसे नमस्कार करने लगे, यहुदियों के राजा, नमस्कार, और वे उसके सिर पर सरकंडे मारते, और उस पर धूकते, और घुटने टेक कर उसे प्रनाम करते रहे, जब वे उसका ठठठा कर चुके तो उस पर से बैंजनी वस्त्र उतार कर उसी के कपड़े पहनाए और तब उसे कुरूस पर चढ़ाने के लिए बाहर ले गए और सिकंदर और रूफुस का पिता शमौन नाम एक कुरेणी मनुष्य जो गाव से आ रहा था उधर से निकला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा के उसका कुरूस उठा ले चले और वे उसे कुलगुता नाम जगह पर जिसका अर्थ खोपड़ी की जगह है लाए और उसे मुर्र मिला हुआ दाखरस देने लगे परंतु उसने नहीं लिया तब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसके कपड़ों पर चिठियां डाल कर कि किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया पहर दिन ही चढ़ा था जब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसका दोश पत्र लिखकर उसके उपर लगा दिया गया यहूदियों का राजा और उन्होंने उसके साथ दो डाकू एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाई और कुरूस पर चढ़ाए तब धर्म शास्त्र का वो वचन के वो अपराधियों के संग इना गया पूरा हुआ और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और ये कहकर उसकी निंदा करते थे मंदिर के ढ़ने वाले और तीन दिन में बनाने वाले कुरूस पर से उतर कर अपने आपको बचा ले इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठट्टे से कहते थे इसने ओरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता इसरायल का राजा मसी अब कुरूस पर से उतर आए कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे और दोपहर हुने पर सारे देश में अंध्यारा चा गया और तीसरे पहर तक रहा तीसरे पहर यिशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा इलोई इलोई लमाश भक्तनी जिसका अर्थ ये है ए मेरे परमेश्वर ए मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो पास खड़े थे उनमेंसे कितनों ने ये सुनकर कहा देखो वो एलिया को पकारता है और एक ने दोड कर स्पंज को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रख कर उसे चुसाया और कहा ठेहर जाओ देखें कि अलाया उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं तब येशु ने बड़े शब्द से चला कर प्राण छोड़ दिये और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकड़े हो गया जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था जब उसने उसे इस प्रकार प्राण छोड़ते हुए देखा तो कहा कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी उनमें मर्यम, मगदलीनी और छोटे याकूब की और योसेस की माता मर्यम और शलोमी थी जब वो गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवा टहल किया करती थी और और भी बहुत सिस्त्रियां थी जो उसके साथ यरुशलेम में आई थी जब संध्या हो गई तो इसलिए कि तैयारी का दिन था जो सब्त के एक दिन पहले होता है अरिमतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री था और स्वयम परमेश्वर के राज्य की बाट जोहता था वो हियाव करके पीलात उसके पास गया और यीशु की लोथ मांगी पीलात उसने आश्चर्य किया कि वो इतने शेक्र मर गया और सूबेदार को बुला कर पूछा क्या उसको मरे हुए देर हुई सो जब सूबेदार के द्वारा हाल जान लिया तो लोथ यूसुफ को दिला दी तब उसने एक पतली चादर मूल ली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कब्र में जो चटान में खुदी गई थी रखा और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुड़का दिया और मर्यम मगदलीनी और योसेस की माता मर्यम देख रही थी कि वो कहां रखा गया है सोलवा अध्याए जब सब्ट का दिन बीट गया तो मर्यम मगदलीनी और याकूब की माता मर्यम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुएं मोल ली के जाकर उस पर मलें सब्टाह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कब्र पर आई वे आपस में कहती थी हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा के पत्थर लुड़का हुआ है क्यूंकि वो बहुत बड़ा था और कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी और बैठे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम येश्यू नासरी को जो क्रूस पर चड़ाया गया था ठोंती हो वो जी उठा है यहा नहीं है देखो यही वो स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परन्तु तुम जाओ और उसके चेलो और पत्रस से कहो कि वो तुम से पहले गलीर को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था तुम वहीं उसे देखो और वे निकल कर कब्र से भाग गई क्योंकि कपकपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ न कहा क्योंकि डरती थी सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वो जी उठकर सबसे पहले मर्यम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने ये सुनकर के वो जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती न की इसके बाद वो दूसरे रूप में उनसे दो को जब वे गाव की ओर जा रहे थे दिखाई दिया पीछे वो उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैठे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था उन्होंने उनकी प्रतीती ना की थी और उसने उनसे कहा तुम सारे जगत में चाकर सारी सुरिष्टी के लोगों को सुसमाचार प्रचार करो जो विश्वास करें और बप्तिसमा लें उसी का उधार होगा परत जो विश्वास नकरेगा वो दोशी ठहराया जाएगा और विश्वास करने वालों में ये चिन्द होंगे वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे नई नई भाषा बोलेंगे सांपों को उठा लेंगे और यदि वे नाशक बस्तूर भी पी जाएं तो भी उनकी कुछ हानी न होगी वे बिवारों पर हात लगे और वे जंगे हो जाएंगे निदान प्रभु येश्व उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया और उन्होंने निकल कर हर जगह प्रचार किया और प्रभु उनके साथ काम करता रहा और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को दिढ़ करता रहा आमीन